हाई फ्रेंड्स गुड इवनिंग एन वन्स अगें विल्कम तो मा यूटूब चैनल ब्रेंस आफ्ट ऑनलाइन क्लास आज की स्पेसल वीडियो लेक्चर में आप सबका बहुत स्वागत है स्पेलिंग मिम्क पार्ट वन वीडियो लेक्चर फूर्द में आपको जैदा समझ में आएगा क्योंकि जो इसके बेसिक्स है जो मिस्टेक के गुंजाइस होती है जहां पर ज़्यादा गलती करते हैं इसके सारे बेसिक्स रूल के बारे मैं उस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ यहीं इसके जो special mistake in English का जो वीडियो lecture part 1 है उसे आप जरूर देखें इस वीडियो में हम already discuss कर चुके हैं कि गलती क्या होती है कैसी होती है क्या इसके fix rule है Yes friend इसके fix rule है और वीडियो part 1 में 3 rule पे हम already discuss कर चुके हैं उन तीन rule को देख ले और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं rule no 4 से हम continue करेंगे और end तेक देखेंगे जो गलती होने की ज्यादा possibility है वो सारे reason को हम discuss करेंगे तो first rule में आप rule no 1 में आपने देखा था कि reason क्यों गलती होती है 26 letter होते है लेकिन 44 sounds होते है इसके अलावे आप silent letters होते हैं जिस कारण से गलती होती है फिर तीन rule quality rule को हम discuss कर चुके है part 1 में इसलिए यहाँ पर हम skip करते हैं से और चौथे rule से rule no 4 से हम यहाँ discuss करेंगे इन सारे rule को in detail discussion वीडियो part 1 में कर चुके हैं इसलिए मैं बार बार आप से request कर रहा हूँ कि आप वीडियो part 1 को देखे तो तीन rule तक हम देख चुके हैं चलिए आज start करते हैं rule no 4 जो rule no 4 है वहाँ से भी आज वीडियो देखना है start करते हैं चलिए तो आज का वीडियो start होता है rule no 4 से तो इससे पहले वीडियो में देखा था आपने कि अगर किसी एक rule था कि किसी word के last जैसे कोई noun है अगर उसमें आई एंग यूज करते हैं या कोई word है जिसमें ऑग यूज करते हैं तो कोई word है उसके पहले यह वॉकी वहल गट लास्ट में कंसोनेंट है, उसके पहले एक वावल है, तो हम उस वर्ड को डबल करते हैं, जैसे कट, C-U-T, कट, तो T last में है, उसे पहले U है, वावल है, तो उसका स्पेलिंग हुआ C-U-T-I-N-G, कटिंग, लेकिन यहाँ पे देखिए, W-A-I-T, T है, उसके पहले एक वावल है, लेकिन यहाँ पे हम जब I-N-G यूज़ किये हैं, तो यहाँ पे I-N-G यूज़ करने के बाद, इसमें डबल टी नहीं यूज़ करेंगे, वेटिंग हुआ, वेटिंग का स्पेलिंग हुआ, W-A-I-T-I-N-G, मीट में देखिए, M-E-T-I-N-G, जबकि T है, उसके पहले पहले एक वाविल है, फिर भी इसमें डबल टी का यूज़ नहीं किया, तो बहुत लोग नफ्यूज़ करते हैं, बस आपको थोरा से इसमें ध्यान देना है, कि इतने भी वाविल है, इसके एक लास्ट में कंसोनेंट है, उसके पहले दो वाविल है, जैसे वेट में A-I वा मिट का M-E-T-I-N-G मिट का M-E-T-I-N-G मिटिंग और रिन का और इनिग, पर सिंपल आपको याद रखना है, वाविल होगा, तो उसमें हम लास्ट वाविल को डबल करेंगे, जैसे अरनिंग R-U-N, तो N है, उससे पहली यू एक ही वाविल है, तो R-U-N-N-I-N-G, यहाँ पे दो वाविल है कंसोनेंट से पहले इसलिए स्पेलिंग को हम डबल नहीं करेंगे आई होब आपको समझ में आ गया होगा चलिए नेक्स्ट रूल को देखते हैं रूल नंबर फाइब रूल नंबर फाइब है कि अगर किसी वर्ड के लास्ट में आई ए है डी आई डाई टी आई टाई और लाई लाई तो उसमें जब हम आई एंजी का यूज करते हैं तो आई ए को वाई में बदल देते हैं और उसका सिंपल स्पेलिंग आई ए के जग़ए वाई लिखे उसमें आई एंजी लगाएंगे अगर बीफोर में यूज करेंगे तो आई ए के जग़ब पे वाई इसडेक़ करना है उससे ताई के स्पेलिंग क्या हो जागा टी यहां पर पर स्पेलिंग में स्टिक हो यहां पर क्या होना चाहिए था टी आई की जग़ब पर ती वाई आई एंज on the WAY य य इन जी य उन चाहिए और लाइक होगा ल वाई आई एनजी लाइं ये भी बहुत लोग इसमें इसमें कनफ्यूज करते हैं बहुत लोग गलती करते हैं इसे आप इस concept को अपने माइन में रखें नेक्स्ट रूल देखते हैं रूल नमबर 6 अच्छा अगर लास्ट में आई ए है तो उसे हम य में convert करते हैं लिकिन आपको याद रखना है इसमें लोग कन्फ्यूज करते हैं लास्ट में अगर वाई है तो कुछ नहीं करना है उसमे कोई word depict नहीं होगा किम दुस्सरे word में replace नहीं करेंगे simple cry है तो crying होजागा study हो जागा try है death. इसमें लोग थैंड करते हैंß क्योंकि अगर प्रूड बनाते ही इसे क्राइब है इसमें का प्रूड में इस अगर ना हृज़重要 का इसे क्राइब भना लगाते हैं तो क्राइब और य यह को बिल्गी नगल स्ट्सि Cumel नहीं के बनाते हैं आई होग कि यहां तक आपको बिल्कुर समझ में आ गया हुआ नेक्स टूल आपको मैं बतारा हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा इसमें आपको समझना पड़ेगा अब देखे इस रूल में डबल ए साउंड यानि की बड़ी ए का साउंड जो है डबल ए लिखने का मतलब है यहां पर बड़ी ए यह लंबी ए का जो चारण जो हम करते हैं साउंड में तो वहां पर क्या होता है कि आई ए पहले आएगा लेकिन सी अगर वर्ड आ गया तो सी के बाद आई ए नहीं आएगा सी के बाद ए आई आएगा जैसे उपर वाले सेंडेंस वर्ड में आप देखे जो ए में लिखा हुआ है पीस चीफ पीस पीस बड़ी ए का साउंड है चीफ फेल्ड ग्रीफ डीजल अचीव तो अब इसमें देख लेकिन अगर वर्ड में सी वर्ड आ गया तो सी के बाद आई ए यूज नहीं करेंगे सी के बाद ए आई मतलब वो ठीक उल्टा हो जागा जैसे सिकेंड वाले बी में आप देखिए डी इसी सी आ गया इसके बाद आई ए नहीं होगे ए आई यूज हो रहा है डिसीव रिसीव बड़ी का स होगा तो क्युंद करना है लेकिन अगर वर्ड में है तो आई जगह पे आपको तो क्युंद करना अगे है लेकिन क्युंद delo करना लेकिन ऐसे मानना की हमैसा आई एक ही यूज हो जबया और सी ज़ Ess tickets गलत होगा, क्योंकि मैं बार बार बोलना हूँ कि बड़ी E के साउंड में, बड़ी E के जब उसका साउंड आएगा, उस केस में यह दो रूल आपको याद रखना है, यही रूल होगा, लेकिन जब साउंड छोटी E का आएगा, तो वहाँ पे C के बाद भी IE यूज हो सकता ह है, जैसे C में लिखा हुआ है, प्रोफिसियंट, यहां पर छोटी E का साउंड है, प्रोफिसियंट, सैंटिफिक, सैंटिफिक, सैंटिफिक में छोटी E का साउंड है, आप देख सकते हैं, C के आने के बाद भी, प्रोफिसियंट में, प्रोफिसियंट में, उसके बाद ही I use हुआ तो I hope की ये concept थोड़ा सा आपको practice की ज़ुद पड़ेगी लेकिन simple आप ध्यान में रखें कि बड़ी E का sound आएगा तो I use करेंगे अगर C आ गया तो E I use हो जाएगा लेकिन अगर sound छोटी E का होगा तो वहाँ पे C के बाद भी I use हो शकता है तो I hope की आपको ये सारा rule समझ में आ गया होगा और आपको ये बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो I hope की बहुत आप पसंद किये होंगे एक special trick मैं आपको बताता हूँ एक special rule बताता हूँ जिसे आप अपने English को English spelling mistake को दूर कर सकते है daily English writing practice आप रोज English लिखे किसी English के book से newspaper से, magazine से, novels से कहीं से भी एक दो page आप English कितना समझ में आता है क्या आता है उसका आप क्यार ना करें कि अब इंग्लिस का दो page आप रोज लिखे आप वर्ड से आप गुजरेंगे उसे रूबडू होंगे उसको वर्ड को देखेंगे रोगो थू होंगे उस वर्ड से तो आपका definitely आपका English spelling mistake बहुत दूर हो जाएगा आप इंग्लिस बहुत इंप्रूव होगा तो आप English लिखने का प्रैक्टिस करें कहीं से भी आप लिखें लेकिन इंग्लिस को रोज 10 से 20 मिन इंग्लिस लिखने की प्रैक्टिस करें तो यह रूल आपको लाइक करें और शेयर करें और मैं अगला वीडियो एक बनाने जा रहा हूं उसमें यह sound से related बनाने जा रहा हूं जिसे बहुत लोगों confusion होता है कि कहां पे C का उचारन सा होगा और कहां पे C का उचारन का होगा for example C century century में C E N T U R Y century में साका उचारन होता है और जब हम use करते हैं quote C O A T तो वहाँ पे काका उचारन होता है तो एक fixed rule मैं बताऊंगा जिससे आप खुद से कहां पे साका उचारन होगा कहां पे काका उचारन होगा आप खुद से जान सकते हैं इसका fixed thumb rule मैं आपको बताने वा अप्लोड हो तो इसका notification आपको खुद से मिल जाए इसके लिए बेल बटन को प्रेस करें और अधिक्स अधिक्स वीडियो को सेर करें thank you for watching thank you keep learning keep watching thank you so much